Hello My Youtube Family, कैसे हो आप सब। मैं हूं Get Fit By Sahib। Hope आप लोग सब अच्छा कर रहे होंगे। सो, मैं आज आप लोगों के लिए एक नया टॉपिक लेके आया हूं। आज हम बात करेंगे what is creatine, क्या creatine के कोई नुकसान है और हम कितने टाइम तक उसको यूज़ कर सकते हैं। सो, creatine होता क्या है बेसिकली पहले ये जानते हैं। creatine हमारे सीधी सी चीज़ है, muscle के अंदर जाके क्रिएटिनाइन फॉस्फेट के नाम का मॉलिक्यूल होता है। सो, वो हमारे muscle के अंदर जाके स्टोर हो जाता है। सो बेसिकली जब आप एक्सरसाइज करते हो तो एटीपी नाम का जो मॉलिक्यूल होता है एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, सो वो तीन मॉलिक्यूल का बना होता है। सो उसका जो एक फॉस्फेट मॉलिक्यूल होता है वो ब्रेक डाउन हो जाता है जब आप workout करते हो। सो वो जब अब वो एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट से एडीपी बन गया, because उसमें से जो तीन मॉलिक्यूल थे उसमें से एक टूट गया तो दो रह गए। सो अब वो बन गया एडीपी, एडेनोसाइन डाइफॉस्फेट। सो अब क्रेटाइन, क्रिएटिनाइन फॉस्फेट क्या करता है, अपना एक मॉलिक्यूल एडीपी को दे देता है। सो एडीपी के जो दो मॉलिक्यूल थे अब वो हो जाते हैं तीन, जब उसके अंदर क्रिएटिनाइन फॉस्फेट का एक मॉलिक्यूल आता है एंड वो दोबारा से एटीपी बन जाता है, that is adenosine triphosphate. So जिससे कि आप लोगों की एनर्जी बेसिकली रिस्टोर हो जाती है, जिससे कि आपके अंदर वापसी एनर्जी आ गई दो तीन एक्स्ट्रा रेप्स मारने की। तो ये तो आप सिंपल सी एक थ्योरी समझ गए कि what is creatine. अब हम बात करेंगे creatine के कोई किडनी वगैरह पे नुकसान है। सो क्रिएटिनिन अगर तो आप उसकी डोसेस के हिसाब से ले रहे हो, जो एक नॉर्मली होती है फाइव ग्राम्स की पर डे की, तो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट हाँ, अगर आप उसको दस ग्राम, पंद्रह ग्राम या बीस ग्राम तक एक्सीड करते हो then it can be harmful. Because आप एक चीज़ को समझिए कि आपकी पहले तो बॉडी की रेजिस्टेंस ही होनी चाहिए उस चीज़ को लेने की। Because जब आप क्रिएटिनिन ले रहे हो तो सीधी सी चीज़ है कि आप लोगों का वो muscle के अंदर जाके स्टोर होनी है क्रिएटिनाइन फॉस्फेट, जो मैंने आपको समझाया है। सो, अब ये डिपेंड करता है कि आपका अंदर muscle कितना है। अगर आप सत्तर किलो के हो तो आपके हिसाब से उस उस हिसाब से आपके अंदर muscle होगा। अगर आप अस्सी किलो के हो तो आपके अंदर उस हिसाब से muscle होगा। सो यूजली जो एक डोसेज होती है पाँच ग्राम बहुत एक इनफ डोसेज होती है। बट हाँ, अगर जो बड़े बड़े एथलीट्स होते हैं, बॉडी बिल्डिंग एथलीट्स होते हैं, सो वो हायर डोसेज में भी लेते हैं but under guidance. So पाँच gram is a good dosage which you can take. अब बात करते हैं कि आप कितने लंबे टाइम तक उसको ले सकते हो। तो creatine को आप अगर तो आप पाँच ग्रे जो पाँच ग्राम एवरी डे ले रहे हो तो तो आप ऑल ईयर भी ले सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर आप छोड़ना चाहते हो, एक ढाई तीन महीने के ब्रेक लेना चाहते हो, ढाई तीन महीने लेने के बाद, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। Because हम हर एक चीज़ से एक, एक, एक कहते हैं ना कि ट्राई करते हैं कि हाँ भाई छोड़ के शायद अच्छा रिजल्ट आएगा, तो आप वो भी चीज़ कर सकते हो। वरना अगर आप ऑल ईयर यूज़ करना चाहते हो तो आप ऑल ईयर भी यूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसमें। सो, ये एक बहुत छोटा सा सिंपल सा अच्छा सा टॉपिक था जिससे बहुत लोगों के डाउट क्लियर हुए होंगे। Thank you so much for watching. Do subscribe to my channel and press the bell icon ताकि मैं आप लोगों को अपने नए नए वीडियो से अपडेटेड रख सकूं। Thank you.